Hello civil engineers, welcome to Solitude Education. आज की जो वीडियो है उन सिविल इंजीनियर्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है जो सिविल इंजीनियर्स हाईवे के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, as a billing engineer, as a quantity surveyor जो है आपका वर्क करना चाहते हैं। क्योंकि एट प्रेजेंट टाइम पे अगर मैं सिविल इंडस्ट्री की बात करूं तो अगर आप जो है एक ड्रीम जॉब जो है आप पाना चाहते हो और अपना जो सपना आपको साकार करना है एक सुनहरे भविष्य का, तो उसके लिए आपका इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स जो है आज के टाइम में सबसे बेस्ट जो है आपका ऑप्शन है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर आज के टाइम में सबसे ज्यादा जॉब है और सबसे ज्यादा वर्क भी आज के टाइम पे इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर हो रहा है। हम लोग बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। तो आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है how to calculate toe width in the highway. जब किसी भी हाईवे का जो है आपका Construction होता है, ठीक है, जब किसी हाईवे का जो है आपका क्या होता है Construction होता है, तो उस Construction के टाइम पे वहां पे काफी सारे जो है आपके टेक्निकल टर्म्स जो है आपका यूज होते हैं और काफी सारी उसकी सेक्शन प्रोफाइल होती है जो आने वाली वीडियो के अंदर हम लोग जो है फर्दर उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो उसी में से एक टर्म आपके निकल के आती है कि toe width, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि भाई ये जो आपकी टो होती है ये आपकी आखिर है क्या भला, ठीक है। जैसा कि आपको यहाँ पे एक हाईवे की जो है आपको प्रोफाइल यहाँ पे दिख रही होगी, इस प्रोफाइल के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये जो टॉप लेवल है ये है आपका जहां पे मेरी जिस लेवल पे मेरी क्या होती है आपकी गाड़ियां मूव करती है, जिस लेवल पे हम लोग जो अपना जो मेरा पेमेंट होता है फ्लेक्सिबल पेमेंट या फिर आपका जो रिजिड पेमेंट होता है उसका जब हम Construction करते हैं तो वो आपका इस लेवल को हम लोग बोलते हैं आपका क्या फॉर्मेशन लेवल। इसके नीचे ये हो गया आपका एनजीएल, ये जो आपका लेवल दिख रहा है आपका ये क्या हो गया आपका एनजीएल। और हमने क्या किया इस पेमेंट को Construction करने के लिए एक Embankment का जो है यहाँ पे आपका Construction किया। जैसे कि आज के टाइम में जितने भी आपके मोस्टली एक्सप्रेसवे या एक्सप्रेसवेज या फिर हाईवे बन रहे हैं तो आपका इसी प्रोफाइल पे जो है वो आपका बन रहे हैं। तो ये टॉप आपका जो लेवल हो गया आपका फॉर्मेशन लेवल हो गया। नीचे जो है आपका ये जो पार्ट हो गया आपका जो इसका बॉटम पार्ट होता है इसी को बोलते हैं आपका क्या टो, ठीक है। और इसकी जो लेंथ होती है उसी को बोलते हैं आपका Toe width, क्लियर। तो यहाँ पे toe width is the bottom width of an highway which is constructed in embankment, ठीक है। जो भी आपका एक्सप्रेसवे या फिर जो भी आपका हाईवे जो है आपका Construction हो रहा है तो उसका आपका जो बॉटम वाला पार्ट होता है उसी को बोलते हैं आपका क्या Toe width. क्लियर हुआ? तो इतना कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ। अब इसके बाद नेक्स्ट ये क्वेश्चन आता है कि सर ये जो टो होता है कि इसकी विड्थ हम लोग जो है आपका कैसे कैलकुलेट करें, तो उसके लिए हमें चलना पड़ेगा जो आपकी हाईवे की ड्राइंग होती है उसमें हम लोग समझते हैं कि आपका Toe width को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पे जो है आपका एक ड्राइंग दिखाई दे रही होगी, ये आपका जो एक highway embankment की ड्राइंग है, जिसके अंदर अगर मैं थोड़ा सा डिटेल के अंदर बात करूं तो यहाँ पे आपकी जो इसकी प्रपोज रोडवे की जो विड्थ आपका दी गई है वो आपका 14 मीटर जो है आपको जैसा कि यहाँ पे ड्राइंग में दिख रहा होगा ये 14 मीटर जो है आपको यहाँ पे दिया गया है।
साथ ही साथ जो है यहाँ पे आपका जो साइड स्लोप है वो आपका टू वन दिया गया है, मतलब हॉरिजॉन्टल जो है आपका टू है और वर्टिकल जो है आपका कितना है वन है। क्लियर। और हमें जो आपको कैलकुलेशन करनी है, हमें कैलकुलेशन करनी है आपकी टॉ की विड्थ, जो कि आपका ये जो बॉटम वाला पार्ट है ये आपका कौन सा पार्ट है, ये मेरा बॉटम वाला पार्ट जो है आपका toe width है, जिसकी हमें कैलकुलेशन करनी है। अगर मैं इस पॉइंट से यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करूं और मैं इस पॉइंट से यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करूं तो ये मेरी जो डिस्टेंस होगी, ये मेरी डिस्टेंस आपका होगा फोर्टीन थाउजेंड, मतलब फोर्टीन मीटर, जैसा कि आपका मेरा यहाँ पे ऊपर है सेम मेरी ये नीचे रहेगी। इसके बाद मुझे जो कैलकुलेशन करना है वो ये वाली विड्थ कैलकुलेशन करना है और ये वाली आपकी कैलकुलेशन जो है यहाँ पे करनी है। इसके लिए सबसे पहले मुझे जो है आपका ये जो टोटल हाइट है वो यहाँ पे कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो जैसा कि आप ड्राइंग के अंदर देख पा रहे होंगे यहाँ पे बीसी की वैल्यू दी गई आपका फोर्टी एम एम, इसके बाद आपका डीबीएम की वैल्यू दी हुई आपका sixty M M, W M M first one twenty five, W M M six, W M M आपका वन ट्वेंटी फाइव है, जी एस बी फोर आपका जो है हंड्रेड एम एम दिया गया है, जी एस बी सिक्स जो है आपका वन थर्टी दिया गया है और आपका subgrade जो है फाइव हंड्रेड दिया गया है। अगर इन सभी को मैं टोटल कर देता हूं तो ये टोटल करने के बाद में मेरी जो हाइट आएगी वो आएगी वन जीरो एट जीरो, ठीक है, कितना आएगा वन पॉइंट जीरो एट। तो ये मेरी यहाँ पे जो है आपका टोटल हाइट आने वाली है, जो कि मेरी ये हाइट है। इसके बाद आपका यहाँ पे स्लोप दिया गया है। स्लोप कैसे दिया गया आपका, मैं यहाँ पे एक वर्टि एक triangle, right angle triangle draw कर लेता हूँ। हॉरिजॉन्टल वैल्यू आपकी कितनी दी गई है, हॉरिजॉन्टल वैल्यू मेरी टू दी गई है और वर्टिकल मेरी दी गई है कितना वन। तो स्लोप आपका क्या होता है टेन थीटा, तो यहाँ पे टेन थीटा की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी वन अपॉन टू, ये मेरी वैल्यू हो जाएगी आपका क्या टेन थीटा। अगर मैं इस वैल्यू को आपका एक्स मानता हूँ, ठीक है, और ये वैल्यू मेरी आपकी नोन है कितनी है आपकी वन पॉइंट जीरो एट, तो यहाँ पे टेन थीटा, अगर मेरा ये एंगल थीटा है तो टेन थीटा कितना हो जाएगा आपका tan theta equal to one point zero eight divided by x, ठीक है। अब टेन थीटा की वैल्यू मेरी कितनी है आपकी वन रेशियो टू, तो यहाँ पे वन रेशियो टू रहेगा आपका और one point zero eight divided by x, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपका यहाँ पे two into one point zero eight, जो कि आपका सोलह टू पॉइंट वन सिक्स, ठीक है। तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ गई, ये वैल्यू मेरी आ गई two point one six metre. Same ऐसे ही मेरा, क्योंकि दोनों साइड में मेरा जो आपका स्लोप है वो आपका सेम है, तो सेम मेरी इधर भी वैल्यू रहेगी टू पॉइंट वन सिक्स। तो यहाँ पे toe width मेरी क्या होगी, टो की जो मेरी विड्थ होगी वो आपकी होगी कितनी, आपकी formation width, जो कि आपका formation width कितनी है चौदह मीटर, प्लस टू इंटू जो आपकी साइड वाली वैल्यू है टू पॉइंट वन सिक्स इधर है और टू पॉइंट वन सिक्स इधर है, मल्टीप्लाई बाई two point one six, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा, अगर हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे, मैं एक मिनट कैलकुलेटर यहाँ पे ऑन कर लेता हूँ, कितना है आपका, ये हो गया 14 प्लस 2.16 प्लस 2.16, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी, कितनी हो जाएगी आपका 18.32 मीटर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कैलकुलेशन करनी है। आपके ड्राइंग के अंदर formation width आपका दिया हुआ है, साइड स्लोप आपका जो है ड्राइंग के अंदर मेंशन दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग जो है आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हो कि आपकी टो की विड्थ जो है किस तरीके से कैलकुलेट की जाती है। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन हो आपके मन में तो आप बेझिझक होकर नीचे दिए गए स्क्रीन पे नंबर्स पे आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन SOLITUDE EDUCATION को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे चैट का ऑप्शन दिया रहता है, वहाँ पे भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और लास्ट में वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हाईवे, ब्रिज और बिल्डिंग से रिलेटेड वैल्यूएबल कंटेंट आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है रेगुलर देखने को मिलता है, तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.